नमस्ते, थर्ड आई में आपका स्वागत है। आज थोड़ा Prashant Bhushan के केस की बात कर लें, क्योंकि वो तो गिल्टी तो प्रोनाउंस हो ही गए हैं। अब उनको क्या सजा मिलेगी, कितनी सजा मिलेगी, उस पर निर्णय आना बाकी है। आ, मैं आगे बढ़ने से पहले एक आपको इंग्लैंड की थोड़ी बात कर लें। वो इंग्लैंड की बात हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमारे बहुत से इंस्टीट्यूशंस, हमारे कानून, हमारा सब कुछ इंग्लैंड से हम लोग बहुत प्रभावित हैं। अभी भी बहुत से ऐसे कानून हैं जो अंग्रेज़ों के बनाए हुए हैं, जो अभी भी चल रहे हैं। और ये संस्थाएं जो हमारी हैं ना, जैसे हम लोग कहते हैं कि डेमोक्रेसी के जो तीन स्तंभ हैं, लेजिस्लेचर, judiciary और एग्जीक्यूटिव, ये सब सिस्टम वहीं से लिया गया है। इंग्लैंड में एक स्पाई कैचर जजमेंट हुआ था by the House of Lords 1987 में, और वहां का एक पेपर है डेली मिरर, उसने ये उस उस समय जजमेंट को लेके बहुत लोगों में रोष था, तो उन्होंने वो जो तीन जजेस थे उनकी फोटो उल्टी लगाई थी, मतलब पेपर की हेडिंग में फोटो उल्टी कर दी और नीचे हेडिंग लिखी यू ओल्ड फूल्स, मतलब वहां के जजेस का पेपर में वो लिखते हैं यू ओल्ड फूल्स। और जो उसके सबसे सीनियर जज थे लॉर्ड टेम्पल टेम्पलमैन, उन्होंने ही रिफ्यूज, जब उनके पास ये मामला आया तो he refuse to initiate any contempt, कोई contempt प्रोसीडिंग नहीं शुरू की। और उन्होंने कहा कि भाई उसने जो लिखा है यू ओल्ड फूल्स, तो एक बात तो सत्य है कि हम लोग ओल्ड हैं, लेकिन फूल्स की जहां तक बात है ये मैटर ऑफ परसेप्शन है। उन्होंने कहा, मतलब किसी को फूल लगते हैं, किसी को नहीं लगते हैं। तो और ये कह के उन्होंने कोई इस पर contempt नहीं किया था। मैं सिर्फ कहना ही चाह रहा हूं कि अगर अंग्रेजों ने करीब 6000 किलोमीटर दूर बैठ के कुछ 30-35 लोगों के माध्यम से हिंदुस्तान के ऊपर डेढ़ सौ पौने दो सौ साल राज अगर किया, तो उनके इंस्टीट्यूशंस कहीं ना कहीं बहुत पक्के हैं और उस इंस्टीट्यूशंस को वो अलग-अलग इंडिपेंडेंटली काम करने देते हैं। ये मैं इस रेफरेंस से बता रहा था। Prashant Bhushan के केस में कुछ थोड़ा थोड़ा आप लोगों की क्लैरिटी के लिए बता दूं, दो अलग-अलग केस चल रहे हैं। एक केस 2009 का भी उभरा है, जिस जो केस की सुनवाई चल रही है आज 17 अगस्त को उस पर कुछ होना था, अभी तक कुछ उस पर पता नहीं लगा है, तो उसको नहीं कर रहे हैं, उसका कोई फाइनल जजमेंट नहीं आया है। तो एक तो वो 2009 का केस है जहां पे उन्होंने लिखा था कि जो पुराने Supreme Court के जजेस हैं और क्या क्या है उसके बारे में लिखा था, वो अभी चल ही रहा है इसलिए उस पर कुछ नहीं बोल रहा है। जो अभी जजमेंट आया है वो आया है, Prashant Bhushan ने एक tweet किया 27 और 29 जून को इसी साल, और वो tweet दो अलग अलग tweet थे। एक tweet में जो Supreme Court की दशा है उसके बारे में वो बोल रहे थे। उन्होंने कहा था जो पिछले चार cji हैं वो सरकार के साथ कॉल्यूड, मतलब मिल के उन्होंने इंडियन डेमोक्रेसी को कमजोर किया है। ये उनका एक tweet था। उनका दूसरा tweet जो था वो conduct of chief justice of India के ऊपर था, उनके आचरण के ऊपर था। और उनका जब, क्योंकि उसमें क्लैरिफिकेशन आया और जो कोर्ट में उन्होंने हलफनामा दिया, वो Supreme Court के जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो एक बहुत महंगी शायद 40-50 लाख की बाइक के ऊपर बैठ के फोटो खिंचवाए थे। लेकिन जो मूल बात ये थी, उन्होंने कहा कि मैं ये याद दिलाना चाह रहा था कि जो Supreme Court है वो इस पेंडेमिक में या इस कोरोना के वायरस के समय करीब करीब बंद है, leaving citizen with no access to their fundamental rights. तो उनका जो फंडामेंटल राइट है, राइट ऑफ जस्टिस का, Supreme Court के बंद रहने से, न्यायपालिका के बंद रहने से वो कहीं ना कहीं से कमजोर हो रहा है, ऐसा उन्होंने कहा। ये जो दोनों tweet हैं ये कुल मिला के 600 कैरेक्टर के हैं। जो आप कंप्यूटर समझते हो तो एक मतलब ए एक कैरेक्टर, बी दो कैरेक्टर, सी तीन कैरेक्टर, ये टोटल 600 कैरेक्टर के हैं। ये जब इस, और यही सारा कुछ मुद्दा है, जजमेंट जो आया है वो 108 पेज का आया है। इस 600 कैरेक्टर के tweet के जो जजमेंट पास किया गया है वो 108 पेज का किया गया है। और जो यहाँ इनका जो बात ही कहें कि Supreme Court का कहना यह है कि नहीं नहीं हम बिल्कुल चाक चौबंद हैं, हम बिल्कुल ठीक से खुले हुए हैं, हम पूरा काम कर रहे हैं। उसमें Supreme Court ने एक स्टैटिस्टिक्स भी दी है। Supreme Court का कहना है कि हमने मार्च से अगस्त, क्योंकि 20-22 मार्च से, मतलब मार्च से अगस्त का वो पांच महीने की बात कर रहे हैं, पांच महीने में 12,678 डिफरेंट केसेस अटेंड किए हैं और 686 पिटिशंस को सुना है इन पांच महीने में। लेकिन जरा मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, क्योंकि आप एक कोई स्टैटिस्टिक्स बोल दीजिए, लेकिन वो जब तक विथ रेफरेंस टू कम कुछ नहीं होगा तब तक आप इसकी इसकी बेमानी बात है। सिर्फ इतना कह दिया, ये नहीं बताया है कि इसी पीरियड में पिछले साल आपने कितना काम किया था, वो उसमें साइलेंट है। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अप्रैल महीना जो पूरी तरह से बंद था, फिर मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि 2019 अप्रैल में कितना काम हुआ और उसके मुकाबले 2020 में कितना काम हुआ। 2019 अप्रैल में कुल 14,381 केस लिस्ट हुए थे Supreme Court में। 2020 में कितने केस लिस्ट हुए? तीन सौ सत्तावन। तीन सौ सत्तावन।
अब कहे कुछ भी, आ, मतलब मैं भी High Court Supreme Court लोग जानते हैं, मेरी मुलाकात है, वर्चुअली बंद है, इसको कोई माने चाहे ना माने। High Court आप यहां आके देख लीजिए, उत्तर प्रदेश High Court को, जज साहब लोग क्यों बंद किए हैं, क्यों नहीं कर रहे हैं, क्या वर्चुअल कर रहे हैं, वो अलग बात है, क्योंकि जज साहब तो दूर रहेंगे, उनको तो कोरोना से कुछ नहीं होगा, लेकिन फिर भी बंद है। तो ये कह देना कि बिल्कुल सामान्य है, इस पे चूंकि Supreme Court कह रहा है तो इस पे कुछ नहीं कहना है। अब इसमें कुछ बातें मैं आपको बता दूं कि ये, मतलब ये जो कोर्ट का ऑर्डर आया है, और जब ये हियरिंग पूरी हो गई थी, Prashant Bhushan ने जब कोर्ट की हियरिंग खत्म हो गई थी तो उन्होंने 130 पेज का एक एफिडेविट, पिटीशन एफिडेविट जो भी कही इसमें फाइल किया था, और उसमें उन्होंने सिलसिलेवार बहुत सी चीजें बताई हैं, बहुत से पुराने जजमेंट कहे हैं, और उनका एक मूल ग्रीवांस कह लीजिए आया था, उनका कहना था कि भाई जिस पिटीशन को आधार पे आप मेरे ऊपर ये सब मुकदमा मुकदमा चलाए हैं जो भी हैं, उसकी कॉपी तो मुझे दीजिए। उन्होंने मतलब किस बेसिस पे आप करना है, वो कॉपी नहीं मिली है, जो कि बेसिक नेचुरल जस्टिस शायद उनको मिलनी चाहिए थी। और ना उनकी पिटीशन का कोई इसमें, इस जजमेंट में कोई जिक्र नहीं, वो 130 पेज जो उन्होंने लिखे हैं उसका कोई जिक्र नहीं है। दूसरा, उनके जो वकील हैं दवे साहब, उन्होंने बार-बार एक ये प्रश्न पूछ रहे हैं justice arun mishra से कि आपकी बेंच में ये केस कैसे आया। मैं अरुण मिश्रा साहब के बारे में आगे बताऊंगा तो वो क्लियर हो जाएगा। वो ये बार बार पूछ रहे हैं कि आपकी बेंच में ये कैसे आया, क्योंकि अगर ये cji ने आपको मार्क किया है तो उनका कहना है ये गलत है, ये वकील दवे साहब का कहना है, क्योंकि ये cji एक तरह से भाई cji के अगेंस्ट हुआ था तो ये आपको नहीं मार्क करना चाहिए था। लेकिन सुनवाई के दौरान जस्टिस मिश्रा ने कहा कि ये फैसला मेरी कोर्ट में लाने का जस्टिस रमन्ना जो नंबर 2 हैं, cji नंबर 1, रमन्ना साहब नंबर 2, जस्टिस रमन्ना ने लिया था, लेकिन जब ये जजमेंट उन्होंने किया उसमें इसका कहीं जिक्र नहीं है। अच्छा, ये सब कुछ बातें जो मैं है वो योगेंद्र यादव जी को आप जाके गूगल कर लीजिएगा, उन्होंने बहुत सिलसिलेवार ये सारी बातें बताई हैं। मैं उससे भी लिया है, पेपर से लिया है, यहीं से लिया है मैंने, नहीं इसका कोई जिक्र नहीं है कि ये इनके पास केस जस्टिस रमन्ना ने ही दिया। एक फिर यह है कि 16 प्रमुख व्यक्तियों ने इम्प्लीडमेंट का एक लेटर दिया था, एक पिटीशन दी थी, और जिसको रजिस्ट-, डिप्टी रजिस्ट्रार ने खारिज कर दिया था। 16 प्रमुख व्यक्ति देश के, उसका भी कोई मेंशन इस जजमेंट में नहीं है। अब मैं थोड़ा आपको समझा दूं कि contempt में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, क्योंकि ये लंबा है, इसको जल्दी से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। Contempt देखिए, एक तो सिविल होता है, सिविल कोर्ट के आप आदेश नहीं माने। अब बहुत से होता है ना कि सफाई के लिए High Court, अ, कह देती है कि भाई इसको ऐसे साफ करो, इसको इतने, लोग नहीं मानते हैं और उसके बाद वो फिर वो बुलाया जाता है, जुर्माना होता है। ये सब सिविल नेचर के हैं। एक होता है क्रिमिनल contempt. क्रिमिनल contempt जो है वो सेक्शन टू सी In the contempt of court act 1971 के तहत होता है। क्रिमिनल contempt में मोटे तौर पे तीन सेक्शन टू सी का वन, टू एंड थ्री है। वन है स्कैंडलाइज, उसको लंबा किया है, लेकिन अगर कोई ऐसी बात जिससे आप स्कैंडलाइज कर रहे हैं। दूसरा है इंटरफियर्स, आप उस जजमेंट में उस जस, उस जस्टिस में इंटरफियर कर रहे हैं। तीसरा है ऑब्स्ट्रक्ट। ये तीनों चीजें उस टू सी में है। अब एक चीज ये नहीं समझ में आती है कि जो इनका tweet है वो कैसे स्कैंडलाइज हो सकता है, या कैसे जस्टिस में इंटरफियर कर रहा है, या कैसे जस्टिस में ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है। क्योंकि जैसे आपकी समझ के लिए बता दूं, एक फ्रिवलस पिटिशन लोग बहुत डालते रहते हैं किसी भी उसके लिए, इधर से उधर से, तो वो कोर्ट के काम को बाधा पहुंचाती है। लेकिन एक अगर tweet किया गया है उसमें ये इसमें कैसे बाधा पहुंच रही है ये समझना जरा मुश्किल है। लेकिन Supreme Court ने इसमें स्पष्ट किया है जब अपना ऑर्डर प्रोनाउंस किया कि हमें प्रूफ नहीं करना है। हालांकि अभी तक हम लोग सुनते आए थे ना कि कोर्ट में प्रूफ किया जाता है कि भाई इस साक्ष्यों के आधार पर, Supreme Court का कहना है कि हमें प्रूफ नहीं करना है। और दूसरा, सेक्शन 12 में जो quantum of punishment है, इसी जो मैंने आपको contempt of court act 1971 है, उसमें सेक्शन 12 में quantum of punishment, कितना पनिशमेंट हो सकता है, उसके अनुसार 6 महीना की जेल और दो या और होता है और एंड दो हजार रुपए का नगद जुर्माना। लेकिन इसमें भी इन्होंने कहा कि हमारे पास इसकी अनलिमिटेड पावर्स हैं, हम इससे बंधे नहीं हैं, हम सीधे कॉन्स्टिट्यूशन से बंधे हैं और हम इसमें कुछ भी, कोई भी जजमेंट कितना भी सजा दे सकते हैं। अब मैं जरा एक इंपॉर्टेंट बात पे आ जाऊं कि ये जो मैंने पहले कहा था कि justice arun mishra को मैं क्यों कह रहा था कि ये आप को बताना चाहूंगा। justice arun mishra का नंबर 3 है, नंबर 1 2 आपको बता चुका हूं, नंबर 3 है और 2 सितंबर को रिटायर हो रहे हैं। तो जैसा अभी परंपरा है, मतलब रिटायरमेंट के बाद ईश्वर से प्रार्थना है कि उनको कोई अच्छी जगह मिले, उनको कोई अच्छा पद मिले। आ, उनके प्राइम मिनिस्टर के बारे में उन्होंने अभी क्या कहा था ये जरा सुन लीजिए।
And most friendly member of the international community under the stewardship of internationally acclaimed visionary Prime Minister Shri Narendra Modi. India is committed to constitutional obligations and dedicated to a peaceful and secure world free from terrorism. We thank the versatile genius.
आपने सुन लिया। उसके बाद मैं एक और चीज आपको दे रहा हूं, एक दी प्रिंट में 24 अक्टूबर को एक खबर छपी है, मैं उसकी हेडलाइन दे दे रहा हूं, आप गूगल करेंगे वो आपको मिल जाएगा, लेकिन उसके कुछ मुख्य अंश मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं। पहला उसमें यह कहा है कि जो आपको अगर याद हो कि 12 जनवरी 2018 को चार जजेस ने दीपक मिश्रा के अगेंस्ट एक तरह से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें उस जस्टिस लोया की भी बात हुई थी कि कैसे वो एक जूनियर जज के पास दीपक मिश्रा ने दिया है और हम लोगों को बाईपास किया है। वो जूनियर जज दस नंबर वाले, दस नंबर पे थे उस समय justice arun mishra ही थे, यही अरुण मिश्रा जी थे, ये उस प्रिंट में आपको मिल गया है। हालाँकि बाद में ये उसमें हट गए थे जब ये सब हल्ला हल्ला मचा था। दूसरा उस प्रिंट में है कि कैसे समर वेकेशन जज, मतलब ये इतने सीनियर हैं, नंबर तीन, दो, तीन, मतलब इतने हैं अभी के दिनों में, इन्होंने कैसे समर हॉलीडेज के दौरान वेकेशन बेंच में कैसे अडानी ग्रुप का केस लगाया। उसमें भी क्रिटिसिज्म ये हुआ था कि ऐसी कोई हड़बड़ी नहीं थी और जनरली वेकेशन में सीनियर जजेस नहीं बैठते हैं, तो वो एक उसमें है, प्रिंट में है। तीसरा, आपके नॉलेज के लिए क्योंकि ये इंटरेस्टिंग है, तीसरा, जब गोगोई साहब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने तो उनका एक आपको अगर याद हो sexual harassment केस आया था, उन्हीं की एक एम्प्लॉय ने कहा था कि इनके साथ, उनके, उसके साथ sexual harassment हुआ है। उस केस को chief justice of India Gogoi साहब ने उस समय 20 अप्रैल शनिवार के दिन, जिस दिन कोर्ट नहीं बैठता है, एक स्पेशल हियरिंग की और इस स्पेशल हियरिंग में उस 27 जज में जो आफ्टर cji जो नेक्स्ट सीनियर मोस्ट थे वो justice arun mishra ही थे। तो चूँकि cji के अगेंस्ट ही था तो उनको तो अपने को एक्सक्यूज करना ही था, लेकिन justice arun mishra थे और जस्टिस दीपक गुप्ता थे। justice arun mishra उनसे सीनियर थे, तो after CJI he was a senior most. मैं आपकी याद के लिए दिला दूँ, उसके बाद जस्टिस गोगोई को क्लीन चिट मिल गई। वो एक मैंने एपिसोड किया, आप उसमें देख लीजिएगा क्या क्या उसमें शॉर्ट में। और सबसे अच्छी बात यह थी कि जिस महिला ने ये आक्षेप लगाया था उसको भी जब जस्टिस गोगोई चले गए तो अभी के cji ने उनको भी क्लीन चिट दे दी। मतलब मेरी समझ थी कोई तो एक गलत था उसमें, कोई एक सच बोल रहा था, एक झूठ बोल रहा था, लेकिन अगर दोनों सच बोल रहे थे तो कैसे, मतलब Supreme Court कैसे चलता है नहीं मालूम। Supreme Court का कहना है कि lockdown की स्थिति नहीं है, लेकिन अगर lockdown की स्थिति नहीं है या इस समय पूरी तरह से काम कर रहा है तो हम सब लोगों को एक बार आश्चर्य होता है जब Supreme Court माइग्रेंट लेबर की जो, जो दुर्दशा हो रही थी, अगर आपको याद हो, मतलब हम सब लोगों को उस समय था, उस समय बिल्कुल चुप बैठा हुआ था। डेमोक्रेसी के अगर पहरेदार हैं, रक्षक हैं, तो कहीं ना कहीं उनकी भी जिम्मेदारी बनती थी, ऐसा हम लोगों की उम्मीद थी। दूसरा, अगर आपकी नॉलेज के लिए बता दूँ, एक Election Bond है जिस पे बहुत ज़्यादा हेराफेरी की बात हो रही है, सरकार बार बार कह रही है, उस पर एडजर्नमेंट टू एडजर्नमेंट देते जा रहे हैं, Supreme Court उसको नहीं सुन रहा है, पोस्टपोन करता जा रहा है। पिछले दो साल से, करीब एक डेढ़ साल से वो पेंडिंग है। क्यों नहीं कर रहा है? आ, मतलब अडानी का केस अगर वेकेशन में सुन सकते हैं तो इनका क्यों नहीं सुन सकते हैं? अगर ट्विटर वाला Prashant Bhushan का इतना, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देश के पॉलिटिकल सिस्टम, भ्रष्टाचार, ये सारी चीज़ों से रिलेटेड है, लेकिन उसको नहीं सुन रहा है।
आप फिर से ये एक एक मैं आपके उसके लिए लगा रहा हूं, प्रधानमंत्री कर्नाटक इलेक्शन के समय भगत सिंह के बारे में कह रहे हैं कि यहां इनसे मिलने कोई कांग्रेस का आदमी कोई भी नहीं गया था, इनके खानदान से कोई नहीं गया था। जो झूठ बोल रहे हैं।
आप मुझे बताइए, देश के लिए मर मिटने वाले, आजादी के जंग के अंदर जान खपाने वाले वीर शहीद भगत सिंह जब जेल में थे, मुकदमा चल रहा था, क्या कोई कांग्रेसी परिवार का व्यक्ति शहीद वीर भगत सिंह को मिलने गया था? मिलने गया था?
अब अगर प्रधानमंत्री भी झूठ बोले तो आदमी किस कोर्ट में कहां जाए? धन्यवाद।